हमाई चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और हमाई वीडियो सबसे पहले देखने के लिए बेल बट्र को दबाईए मैं कुल्दीप जांगिड आपका अरदिक स्वागत करता हूं जैसा कि लास्ट वीडियो में आपको कहा था कि मैं आपके सामने के ट्रिक लिक है रहा हूं जिससे आपको एक टेबल पीव फैक्टर की टेबल देखने की जुरूत नहीं पड़ेगी आप पीव फैक्टर अपने कैलकुलेटर में ही कैलकुलेट कर लोगे मैं आपको पीव फैक्टर की ट्रिक बता रहा हूं कि पीव फैक्टर किस तरीके से ट्रिक से सॉल होता है कैलकुलेटर में कैलकुलेटर में जैसे आपको पीव फैक्टर कैलकुलेट करने है फाइफ वियर्स के लिए और आपको रे 10% है 5 साल के लिए आप क्या करोगे 1 divided by 1.1 क्या करोगे 1 divided by 1.1 0.1 क्या क्योंकि 10% है अगर 20% होता तो मैं 1 divided by 1.2 करता अगर 15% होता तो मैं क्या करता 1 divided by 1.15 12% होता तो मैं क्या करता 1 divided by 1.12 ठीक है ना अभी 10% है इसलिए क्या किया मैंने 1 divided by 1.1 अब क्या करना अपने को 1 divided by 1.1 कर दिया अब क्या करना अपने को equal to press करना है जितनी भी बार equal to दबाओगे उतने साल के लिए PV factors आते जाएंगे आपके सामने पहला दबाएंगे 0.909 आएगा ठीक है न इसी तरीके से आगे अगले next years के लिए आते जाएंगे अपने कितने साल के लिए निकालना है 5 years के लिए निकालना है तो equal to कितनी बार दबाएंगे अ एक, दो, तीन, चार, पांच, पांच बार दबाएंगे equal to 5 time क्योंकि 5 साल के लिए 5 years के लिए इसलिए 5 बार, 10 साल के लिए होता तो 10 बार, 7 साल के लिए होता तो 7 बार, 5 time प्रेस क्या 1 divided by 1.1 equal to 5 बार दबाएंगे इससे पहले कोई भी switch नहीं दबाएंगे, calculator पर वही करें and then आपके सामने calculator पे एक switch होगा GT, grand total इसकी होती है, जितनी भी बार equal to आप दबाते हो, GT में वो जुटता जाता है, जैसे ही GT दबाएंगे आपके सामने आजाएगी, इसकी value आजाएगी 3.791, कितनी value आएगी 3.791, तो इस तरीके से आप आगे, कोई साभी साल यहाँ पे द दे दो, आप सारे PV vectors बीना टेबल के calculator में आपके सामने आप निकाल सकते हो, यह बहुत easy trick है, जिससे आप solve कर सकते हो, हमसे जुड़े रही है, आगे अगर और ट्रिक जाननी है, तो हमसे जुड़े रही है, e-learning meridian है, चैनल को subscribe कीजिए, धन्यवाद